गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, केम छो? उम्मीद है आप सब लोग बेहतर होंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि सारे के सारे मजा में हो। वो क्या बोलते हैं ना गुजराती में कि अच्छे हैं, मजे में हैं। हाँ, हालांकि मुझे मालूम है बहुत जमकर ठंडी पड़ रही है और सुबह सुबह उठकर ये लेक्चर देखना और उसके बाद जो है वो मतलब मन नहीं करता है कि हम जो है वो, अ, कंबल से, रजाई से, ब्लैंकेट से हाथ बाहर निकालें। लेकिन क्या करें, मैंने कहा ना आपसे बेटा कि मरे बगैर तो स्वर्ग भी नहीं मिलता है, तो एफर्ट तो करना पड़ेगा, मेहनत तो करनी पड़ेगी और उसके अलावा हमारे पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है। ठीक है, हालांकि मुंबई में भी अब जो है मॉर्निंग में थोड़ा ठंड रहने लगा है, सर्दी रहने लगी है। ठीक है, मतलब इवनिंग के समय हल्का सा एक आध पतला सा, मतलब एक शर्ट के ऊपर एक और शर्ट या इस तरह का कोई ऊपर कपड़ा पहनने का नौबत मुंबई के अंदर भी आ गया है। हालांकि आपको जानकर आश्चर्य होगा कि मुंबई में वेदर एक, एक समान ही रहता है साल भर, तो हम लोगों के पास तो स्वेटर भी नहीं है, सिर्फ कोट है जो पहनते हैं ऑफिस ऑफिस के, बाकी मेरे पास तो स्वेटर भी नहीं है यहाँ पर। जब मैं भोपाल गया था बीच में तो मुझे पह-, एहसास हुआ कि यार कुछ गलती हो गया है, मतलब ये कुछ ना कुछ तो लेना पड़ेगा यहाँ पर, है ना, क्योंकि ठंडी है वहां पे ना। तो आप लोग जहाँ बे-, सेंट्रल इंडिया में जहाँ पर हैं तो वहां पर आप, अ, विंटर को एंजॉय कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और ये जो ठंड के दिन होते हैं ना, इनमें जो पढ़ता है ना वो जरूर सिलेक्ट होता है, ठीक है, क्योंकि ये अपने आप में एक तपस्या होती है। चलिए मुद्दे की बात पे आते हैं। तो आज बेटा हम जो है वो फोकस बैच में जो एक्सक्लूसिव लेक्चर है उसमें हम आज ब्रीफिंग करेंगे किसकी, The living world की। लिविंग वर्ल्ड चैप्टर ऐसा है जिसमें से जो है वो कई सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे आते हैं, और चूंकि क्या होता है ये एक बेसिक फंडामेंटल चैप्टर है, इसलिए हर साल एक ना एक दो एक दो एक दो क्वेश्चन आते रहते हैं, ठीक है। तो चलिए, तो हम जैसे, और हमारा टारगेट क्या है, हमारा टारगेट ये है कि हम चैप्टर को समझते हुए जो उसके मेन मेन कोर कॉन्सेप्ट को समझते हुए शॉर्ट नोट को बनाते चलेंगे, और ये शॉर्ट नोट हमारे क्विक रिवीजन में हेल्प करेंगे, बार-बार जल्दी से चैप्टर रिवाइज करने में बड़ी हेल्प करेंगे। देखो आपके पास human reproduction, reproductive health, genetics और ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज, बहुत सारे चैप्टर के आपके पास में शॉर्ट नोट्स हैं। देखा आपने कितना एडवांटेज है उसका कि हम एक घंटे में एक चैप्टर को पूरा रिवाइज कर लेते हैं और एक एक पॉइंट एनसीईआरटी का सारा पॉइंट हमारे दिमाग में सेट हो जाता है, ठीक है ना, क्लियर। लेकिन रेगुलर क्लासेस को मिस नहीं करना है। मेन नोट जो है एक बार यदि आप पढ़ चुके हैं ऑलरेडी तो फिर आपको कोई भी क्लास दोबारा अटेंड करने की जरूरत नहीं है बेटा। अपने नोट्स को रिवाइज कीजिए। आपके जो रेगुलर क्लास के नोट्स हैं ना वो सबसे अच्छे नोट्स हैं, कोई बुक कोई किताब कुछ भी उसके आगे कुछ भी नहीं है, ठीक है? तो उनको बेटा पढ़ते रहिए। ये मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूं कि मैंने बनवाए, ये इसलिए बोल रहा हूं कि आपने खुद बनाए, वो आपकी मेहनत है, मेरी मेहनत नहीं, वो आपकी मेहनत है और वो नोट्स काम के बेटा, पढ़ना है बार बार, ठीक है। चलिए तो आ, बात करते हैं बेटा हम लिविंग वर्ल्ड के ऊपर। तो सबसे पहले अब हम बिल्कुल छोटे-छोटे पॉइंट में लिखेंगे। यहां पे थोड़ा स्टेटमेंट दिखाई पड़ रहा है आपको, तो आप बिल्कुल शॉर्ट पॉइंट के अंदर आप लिखेंगे इसमें। जैसे जब हम बोलते हैं what is the meaning of living, तो लिविंग के कैरेक्टरिस्टिक हमें क्या दिखाई पड़ते हैं, हमें दिखाई पड़ता है लिविंग में ग्रोथ दिखाई पड़ता है, रिप्रोडक्शन दिखाई पड़ता है, एबिलिटी टू सेंस एनवायरनमेंट दिखाई पड़ता है, तो उसके लिए जो है वो सेंस करेगा, फिर सूटेबल रिस्पॉन्स देगा, वो दिखाई पड़ता है। मेटाबॉलिज्म दिखाई पड़ता है, एबिलिटी टू सेल्फ रेप्लिकेट, अपने आप को रेप्लिकेट करने का एबिलिटी दिखाई पड़ता है, अपने से और कॉपी प्रोड्यूस करेगा और के सेल्फ ऑर्गेनाइज होगा, इंटरेक्ट एंड इमरजेंस के, ये सारे के सारे कैरेक्टर जो है वो NCERT में शुरुआत में ही दे रखे हैं बेटा, तो ये भूलना नहीं है आपको, इसके चूंकि टेक्निकल वर्ड है तो इसलिए आपको इस स्टेटमेंट को दिमाग में रखना है और नोट कर लीजिए कि What is living? Growth, reproduction, ability to sense environment and mount a suitable response, metabolism, ability to self-replicate, self-organize, interact and emergence. अब यहां पर एक बड़ा इमरजेंस मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म स्टैटिक नहीं रहते हैं, वे अपने आप को लगातार इंप्रूव करते रहते हैं और यही इवोल्यूशन का आधार भी होता है। ठीक है, सभी ऑर्गेनिज्म ग्रो करते हैं। अब जो फंडामेंटल क्वेश्चन जो है वो है कि what are the twin characteristic of growth, वृद्धि के दो की दो, दो विशेषताएं या दो गुणधर्म क्या होते हैं वृद्धि का, तो increase in mass and increase in number के द्रव्यमान का बढ़ना और संख्या का बढ़ना, के जीवों की संख्या बढ़े, ठीक है, वो मास का बढ़ना वो ग्रोथ की कैटेगरी में आता है। तो याद रखिएगा बेटा कि वृद्धि या ग्रोथ के दो कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, ये एमसीक्यू है एग्जाम का, ठीक है। ट्विन कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रोथ क्या होते हैं बेटा? Increase in mass and increase in number के संख्या का बढ़ना और द्रव्यमान का बढ़ना, ये जो है वो वृद्धि के ग्रोथ के ट्विन कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। अब ग्रोथ के लिए जो विभाजन होता है, डिवीजन होता है, वो क्या होता है बेटा? सेल डिवीजन जो ग्रोथ में इन्वॉल्व करता है वो होता है mitosis is the division of growth, it is the division of growth, ये वृद्धि का विभाजन होता है बेटा, ठीक है। प्लांट में जो ग्रोथ होती है वो होती है अनलिमिटेड एंड लोकलाइज्ड, क्या लोकलाइज्ड के पौधों में वृद्धि जीवन भर होती है और कुछ कुछ ग्रोइंग पॉइंट पे होती है, शूट टिप पे होती है, रूट टिप पर होती है, इसलिए लोकलाइज्ड बोलते हैं। एनिमल में वृद्धि जो होती है, ग्रोथ जो होती है वो सर्टेन एज तक होती है, तो हम बोलते हैं एनिमल में ग्रोथ होती है लिमिटेड एंड अनलोकलाइज्ड, पूरी बॉडी ग्रो करती है एनिमल्स के, के। तो याद रखना है बेटा, ये टेक्निकल वर्ड है, दिमाग में रखना है आपके। प्लांट में ग्रोथ होती है अनलिमिटेड और लोकलाइज्ड, एनिमल में होती है लिमिटेड और अनलोकलाइज्ड के। ग्रोथ में कई बार सेल डिवाइड करती है तो उसमें जो डैमेज्ड ऑर्गन होते हैं उनको रिप्लेस भी करती है, डैमेज सेल को भी वो रिप्लेस करती है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जब ग्रो करते हैं बेटा, एक, एक कोशी जीव जो होते हैं उनमें सेल डिवीजन जो होता है वो ग्रोथ और रिप्रोडक्शन दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। यानी जो एक कोशी जीव होता है जैसे वो डिवाइड करता है तो वो एक से दो में कन्वर्ट आता है। तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में जो ग्रोथ है, सेल डिवीजन है, वो बेसिकली क्या है, वो बेसिकली जो है वो उनका जो है रिप्रोडक्शन का भी तरीका है। तो मतलब उनमें ग्रोथ और रिप्रोडक्शन को हम सिनोनिमस कह सकते हैं, एक समान कह सकते हैं हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में। जबकि जो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें रिप्रोडक्शन और ग्रोथ दोनों अलग-अलग फेज होती है, अलग-अलग एक्सक्लूसिव इवेंट्स होते हैं, ठीक है। देखिए जो multi most of the multi cellular animals, animals होते हैं, जो प्लांट्स होते हैं, उनमें बेटा जो मल्टी सेलुलर एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, उनके अंदर क्या होता है, उनके अंदर ग्रोथ और रिप्रोडक्शन होते हैं वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट होते हैं, ठीक है ना। जो है वो साथ साथ चलने वाली अलग-अलग घटनाएँ होती हैं। और, अ, जो है मैंने आपसे कहा ना बेटा, जब भी कभी वृद्धि होती है, ग्रोथ होता है, तो उसमें बॉडी मास बढ़ता है और mass and increase in mass and increase in number, ये ग्रोथ के ट्विन कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। तो इंक्रीज इन बॉडी मास, और याद रखिए नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट भी ग्रोथ को शो करते हैं, लेकिन इनमें ग्रोथ कहां होती है, वो सरफेस पर होती है, कि इनमें इनसाइड ग्रोथ नहीं होती है, जबकि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर जो ग्रोथ होती है फ्रॉम इनसाइड, अंदर से वृद्धि होती है। क्लियर? ठीक है, छोटे छोटे पॉइंट है, इनको नोट करते जाइएगा फटाफट। क्या क्लियर? लिविंग ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ अंदर से इनसाइड होती है, नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट में ग्रोथ जो है वो सरफेस पर होती है। के याद रखिएगा ग्रोथ डिफाइनिंग प्रॉपर्टी क्यों नहीं है, यानी ऐसी प्रॉपर्टी जो, जो लिविंग बीइंग में देखने मिलेगी और नॉन लिविंग में देखने नहीं मिलेगी और हर लिविंग बीइंग में देखने मिलेगी, वो प्रॉपर्टी ग्रोथ नहीं है। उसके पीछे कारण यह है कि नॉन लिविंग अभी जो है वो सरफेस पर ग्रोथ को दर्शाते हैं, परंतु इनसाइड ग्रोथ यानी growth from inside seen only in living organism, याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर। और ग्रोथ जो होता है, मैंने आपसे कहा ना कि ग्रोथ जो होता है वो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी लिविंग ऑर्गेनिज्म का नहीं होता है, जबकि इनसाइड ग्रोथ जो होता है वो केवल और केवल लिविंग ऑर्गेनिज्म में हमको देखने मिलता है। दिमाग में रखिएगा, दो अलग-अलग बातें हैं, ठीक है ना, क्लियर। ठीक है, तो ग्रोथ का सिंपल सा मतलब है सेल का द्रव्यमान का बढ़ना, नंबर का बढ़ना और जो है इसके मास का बढ़ना, वो ट्विन कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रोथ में आता है। ठीक है, फिर आते हैं बेटा अगली प्रॉपर्टी पे आते हैं, वो होती है रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन जो होता है वो लिविंग ऑर्गेनिज्म की कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। कोई भी नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है, याद रखना, रिप्रोडक्शन जो है वो केवल और केवल लिविंग में देखने मिलता है, लेकिन कोई भी नॉन लिविंग में रिप्रोडक्शन देखने नहीं मिलता है। पर तब भी, तब भी रिप्रोडक्शन को हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टी क्यों नहीं बोलते हैं? क्योंकि कुछ लिविंग बीइंग ऐसे होते हैं, क्योंकि कुछ लिविंग बीइंग ऐसे होते हैं जो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं। जो लिविंग बीइंग रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएगा तो क्या वो नॉन लिविंग हो जाएगा? ऐसा नहीं है। ठीक है, तो रिप्रोडक्शन लिविंग ऑर्गेनिज्म की कैरेक्टरिस्टिक होता है, ये इसका मतलब होता है प्रो-, प्रोजनी को प्रोड्यूस करना, अपने ऐसी संतानों को उत्पन्न करना। फंजाई एसेक्सुअल स्पोर्स की हेल्प से बड़ी संख्या में फंजाई को प्रोड्यूस करती है। ईस्ट में और हाइड्रा में हमको बडिंग लेटरल आउट ग्रोथ देखने मिलता है, उस लेटरल आउट ग्रोथ को हम बड कहते हैं और इस प्रकार बड बनने को हम बडिंग कहते हैं। प्लेनेरिया जो फ्लैट वर्म होता है, प्लेटीहेलमिन्थस होता है, इनमें हमको ट्रू रीजनरेशन देखने मिलता है। आप इसको काट के फेंक दीजिए, हर एक टुकड़ा इसका जो है फिर से रीजनरेट कर जाता है। के फंजाई में, फंजाई की बात करें हम, के फिलामेंटस एल्गी की बात करें हम, फिनेरिया के समान जो मॉस होते हैं उनकी जुवेनाइल स्टेज, यानी मॉस की जुवेनाइल स्टेज को प्रोटोनिमा कहते हैं। मॉस जो होता है ना बेटा, फिनेरिया का मॉस, के मॉस में ऐसा स्पोर है, इससे जो है वो निकलता है प्रोटोनीमा निकल, नीमा मतलब धागा, जो जब कभी भी मांस में मॉस जो होता है, मॉस मतलब फ्यूनेरिया ब्रायोफाइटा की बात कर रहे हैं, उसमें जो है वो प्रोटोनीमा जो होता है ये भी फ्रेगमेंट में टूटने के बाद नए नए मॉसेस को प्रोड्यूस कर सकता है, तो फ्रेगमेंटेशन भी देखने मिलता है। याद रखिएगा बेटा, फ्रेगमेंटेशन क्या है, ये ए सेक्सुअल मेथड में आता है। फंजाई में जो ए सेक्सुअल स्पोर बन सकते हैं, बडिंग भी बेटा जो है वो ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर ही आता है, ठीक है। फिर कहने का मतलब यह है बेटा कि जो एक कोशी जीव है, जैसे बैक्टीरिया की बात करें हम, यूनिसेलुलर एल्गी की बात करें हम, अमीबा की बात करें, इनमें रिप्रोडक्शन जो होता है वो ग्रोथ का सिनोनिमस होता है, क्योंकि इनमें जैसे ही सेल डिवाइड करेगी वो दो जीव बन जाएँगे वो के। तो हम ऐसा मानते हैं कि इनमें रिप्रोडक्शन और ग्रोथ दोनों एक समान है, इन दोनों को अलग-अलग आइडेंटिफाई कर पाना मुश्किल है, ठीक है, क्लियर। रिप्रोडक्शन जो है वो लिविंग ऑर्गेनिज्म की डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक नहीं होती है, क्योंकि कुछ लिविंग बीइंग ऐसे होते हैं जो लिविंग है लेकिन वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते, जैसे कि म्यूल्स, खच्चर की बात करें हम, स्टाइल वर्कर भी जो मधुमक्खी के छत्ते में वर्कर भी होती है, श्रमिक मक्खियों की बात करें, और कुछ कपल, ह्यूमन कपल जिनके बच्चे नहीं होते हैं वो इनफर्टाइल ह्यूमन कपल है, वो भी लिविंग है लेकिन वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे। तो इसका मतलब जो ऐसी प्रॉपर्टी जो, अ, लिविंग में एक्सक्लूसिवली होना चाहिए, डिफाइनिंग प्रॉपर्टी, वो रिप्रोडक्शन नहीं है, ठीक है, क्लियर। पर यह बात पक्की है कि कोई भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट रिप्रोड्यूस नहीं कर पाता है। अब आपसे मैं बार दोबारा बतला रहा हूं, तब भी हमने ऐसा क्यों बोला, तब भी हमने ऐसा क्यों बोला कि रिप्रोडक्शन डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है, क्योंकि कुछ लिविंग बीइंग रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते। ग्रोथ एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी क्यों नहीं है, क्योंकि कुछ नॉन लिविंग ग्रोथ कर पाते हैं, ठीक है, तो इसलिए जो एक्सेप्शन है वो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी में नहीं आ सकते, ठीक है ना। फिर मेटाबॉलिज्म के, this is the defining property of, uh, जो है ये लिविंग बीइंग की डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है। हर, हर लिविंग बीइंग के अंदर जो है वो वेरियस टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं जिनको हम बायोमोलिक्यूल्स कहते हैं। हम सब जो है वो मॉलिक्यूल्स का ही ढेर है, मॉलिक्यूल्स का ही कंपोजिशन है जो अलग-अलग प्रकार की केमिकल रिएक्शन करता है। तो जो मॉलिक्यूल्स सेल के अंदर पाए जाते हैं वे बायोमोलिक्यूल्स होते हैं, अपने आप को ऑर्गेनाइज करते हैं और मॉलिक्यूलर क्लस्टर्स बनाते हैं, वो सेलुलर एग्रीगेट्स बनाते हैं वो। और ये जो मॉलिक्यूलर एग्रीगेट्स होते हैं, सेल्स के जो कंपोनेंट होते हैं, यही लाइफ को रन करते हैं। तो याद रखिएगा कि मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म का मतलब क्या होता है कि सेल के अंदर ऑपरेट होने वाली सभी केमिकल रिएक्शंस को एक साथ हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं। सेल के अंदर, सेल मतलब एक कंपार्टमेंट है जिसके अंदर लिविंग फ्लूइड प्रोटोप्लाज्म भरा हुआ है, वहाँ पर कई सारी लिविंग रिएक्शन चल रही होती है। तो वो जो रिएक्शन होती है उन रिएक्शंस के सम को हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं। जिन रिएक्शंस में कुछ बन रहा होता है वो एनाबॉलिज्म है, जिनमें कुछ टूट रहा होता है वो कैटाबॉलिज्म है। एनाबॉलिज्म प्लस कैटाबॉलिज्म को मिला के बोलते हैं मेटाबॉलिज्म कहते हैं। क्या लिखा?
मेटाबॉलिक बायोमोलिक्यूल्स पाए जाते हैं सेल के अंदर। केमिकल रिएक्शंस और मेटाबॉलिक रिएक्शन जो सेल के अंदर होती है वो होती है के ये नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट में देखने नहीं मिलती है। लेकिन याद रखिएगा जो मेटाबॉलिक रिएक्शन आप सेल के अंदर देखते हो उनको आप सेल से बाहर निकाल कर भी करवा सकते हैं। याद रखिए एक सिंगल, एक single metabolic reactions can be operated in a non living medium के हम एक नॉन लिविंग मीडियम में लेबोरेटरी में एक सिंगल मेटाबॉलिक रिएक्शन को ऑपरेट कर सकते हैं, but the cascade of reaction जो अभिक्रियाओं की पूरी श्रृंखला होती है जो लिविंग सेल के अंदर हजारों रिएक्शन एक साथ चल रही होती है, उनको बाहर कर पाना आर्टिफिशियल मीडियम में मुश्किल होता है, संभव नहीं है वो के। अभी क्या लिखा कि एक देखो लिखा साफ साफ लिखा है इसमें कि can be demonstrated outside the body in cell free system. देखो रेड पेन से लिखा है an isolated metabolic reaction outside the body, एक अकेली एक आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शन जो बॉडी से बाहर हम कहते हैं, लेबोरेटरी में कहते हैं, वो ना तो नॉन लिविंग कहलाती है ना लिविंग कहलाती है। या याद रखिएगा ऐसी आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं कि ये, आ, ये जो है वो लिविंग तो नहीं होती है एंड इनको हम लिविंग थिंग तो नहीं बोल सकते हैं, पर ये कह सकते हैं कि they, these are the reactions present in the living of system के, तो हम इनको लिविंग रिएक्शंस कह सकते हैं। इनको हम बोलते हैं कि they may, they, they are the living reactions that, that are operates inside the living organism. क्या तो वो लाइफ नहीं है, एक आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शन लाइफ नहीं होती है, लेकिन वो एक लिविंग रिएक्शन कहलाती है क्योंकि वो लिविंग बीइंग के अंदर देखने मिलती है। ठीक है, क्या लिखा है, an isolated metabolic reaction outside the body, arrow लिखा है नाइदर लिविंग और नॉन, और non living metabolism defining feature of all organism without exception, कोई एक्सेप्शन नहीं है इसका बेटा। Isolated metabolic reaction in vitro and laboratory के अंदर जो आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शन होती है वे लिविंग थिंग नहीं होती है, बट उनको हम लिविंग रिएक्शंस में कंसीडर करते हैं। उनके याद रखिएगा जो सेल्स होती हैं दीज आर द कंपार्टमेंट जिनके अंदर केमिकल रिएक्शंस चलती हैं। सेल्स के अंदर सेल ऑर्गेनेल्स हमको देखने मिलते हैं जिनमें कि यूनिक कैटेगरी ऑफ रिएक्शंस को हम ऑपरेट करते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया अलग तरीके से काम करता है, क्लोरोप्लास्ट अलग तरीके से काम करता है। ठीक है, तो सेलुलर अरेंजमेंट भी डिफाइनिंग प्रॉपर्टी के अंदर ही आता है। ठीक है, फिर एबिलिटी टू सेंस की बात करते हैं बेटा, तो लिविंग ऑर्गेनिज्म की सबसे खास बात यह होती है कि ये अपने आसपास के एनवायरनमेंट को सेंस कर सकते हैं और अपने आसपास के एनवायरनमेंट में होने वाले परिवर्तन जिसको ये महसूस कर पाते हैं उन्हें हम स्टिमुलस कहते हैं। स्टिमुलाई या स्टिमुलस जो होते हैं वो फिजिकल, केमिकल या बायोलॉजिकल किसी भी तरह के हो सकते हैं। यानी कोई भी ऐसा परिवर्तन जो लिविंग ऑर्गेनिज्म को अफेक्ट कर रहा होता है, चाहे वो टेम्परेचर के फॉर्म में हो, चाहे केमिकल के फॉर्म में हो, किसी भी फॉर्म में हो, तो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म जिसको सेंस कर सकता है उसे हम स्टिमुलस कहते हैं। जब भी कोई स्टिमुलस मिलेगा तो लिविंग ऑर्गेनिज्म को महसूस करेगा और उसके लिए वो रिस्पॉन्ड करेगा। ठीक है, और इस रिस्पॉन्ड करने को हम जो है टेक्निकली इरिटेबिलिटी भी कहते हैं, इसको हम इरिटेबिलिटी भी कहते हैं। ठीक है, एनसीईआरटी में नहीं है पर पता होना चाहिए कि respond to stimulus is called the irritability. Stimulus के रिस्पॉन्स को हम इरिटेबिलिटी कहते हैं।
इरिटेबिलिटी कहते हैं, ठीक है, क्लियर। सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो सेंस कर सकते हैं अपने आसपास के एनवायरनमेंट को, रिस्पॉन्ड कर सकते हैं वो उठ के, तभी अपना फूड वो ले पाते हैं। के फोटो पीरियड की बात करो तो प्लांट्स होते हैं जो एनिमल्स और प्लांट दोनों के दोनों जो है वो ये पता लगा लेते हैं कि क्या कौन सा वेदर है, सीजन है, कि दिन छोटा है रात बड़ी है, दिन बड़ा है रात छोटी है, सीजनल वेरिएशन का पता लगा सकते हैं। तो इसको हम बोलते हैं फोटो पीरियडिज्म कहते हैं कि जो है लॉन्ग डे होता है, शॉर्ट डे होता है, जैसे गर्मियों में दिन लंबे आते हैं रात छोटी आती है, ठंड में रात लंबी आती है दिन छोटे हो जाते हैं इनके, तो इसको वो सेंस कर सकते हैं। इसलिए कई एनिमल ऐसे होते हैं जो सीजनल ब्रीडर होते हैं, एक पर्टिकुलर मौसम में ही ब्रीडिंग करते हैं, और कई प्लांट्स ऐसे होते हैं जो एक पर्टिकुलर मौसम में ही जो है वो फ्लावरिंग करते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने सराउंडिंग के लिए अवेयर होते हैं। और याद रखिएगा सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो ability to sense and respond, this property collectively known as consciousness. इसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं कॉन्शियसनेस वर्ड का हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में हमको चेतना, हिंदी में बोलते हैं इसको चेतना, ठीक है, कॉन्शियसनेस हमको देखने मिलता है। लेकिन स्वचेतना, सेल्फ कॉन्शियसनेस जो है वो केवल और केवल सेल्फ कॉन्शियसनेस, स्वचेतना केवल हमको देखने मिलता है कहां पर, वो हमको ह्यूमन बींग्स में देखने मिलता है। के तो कॉन्शियसनेस जो है वो it is the defining property of all of living organism. याद रखिएगा कॉन्शियसनेस लिविंग ऑर्गेनिज्म की डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है, जबकि सेल्फ कॉन्शियसनेस केवल ह्यूमन में देखने मिलता है, इसको हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टी में शामिल नहीं कर सकते हैं। क्लियर? तो कंफ्यूज मत होना एग्जाम में। Consciousness is a defining property but self consciousness is limited to human being only. Clear? ठीक है। अपने बारे में जानना कि मैं, मेरे को किसी ने अच्छा बोला कि मेरे को बुरा बोला, मैं अच्छा दिखता हूं, मैं अच्छी दिखती हूं, मैं बुरा दिखता हूं, बुरी दिखती हूं, ये सब चीजें ना अपने बारे में सोचना, ये है सेल्फ कॉन्शियसनेस कि मुझे क्या करना है, मेरा समाज में क्या, ये बाकी एनिमल में नहीं होता, वो सिर्फ कॉन्शियस होते हैं कि उनको आप फूड कहां मिलेगा, कहां जाना है। और ये जो सेल्फ कॉन्शियसनेस है ना, इसका संबंध है सेरिब्रल कॉर्टेक्स से, ठीक है। कभी नर्वस सिस्टम में बात करेंगे आगे। ऑल लिविंग फिनोमिना, मैंने कहा सभी जीवित फिनोमिना अंडरलाइंग, अब देखो हर जीवित जीव जो होता है ना, उसके अंदर क्या होता है कि वास्तव में हम कैसा मानते हैं, हमारी एक सेल, हमारी एक सेल को बनाने वाले कई सारे मॉलिक्यूलर एग्रीगेट्स हैं, डीएनए है, आरएनए है, पॉलीसेकेराइड है, प्रोटीन है, there are lots of molecule जिन्होंने हमारी एक सेल को बनाया के। तो हमारी सेल की जो कैरेक्टरिस्टिक है वो अकेले अकेले उन मॉलिक्यूल के पास में नहीं है। हमारी जो सेल्स हैं उन सेल्स ने मिलकर टिश्यू को बनाया है, तो जो टिश्यू का कैरेक्टरिस्टिक है वो अकेले अकेली सेल के पास नहीं है। हम बोल सकते हैं पर हमारी सेल नहीं बोल सकती है के। फिर जो टिश्यू है, टिश्यू के मिलने पर ऑर्गन बना, तो एक ऑर्गन का जो काम है वो एक टिश्यू नहीं कर सकता है। फिर ऐसे ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बना और एक ऑर्गेनिज्म बना।
तो वास्तव में क्या होता है कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं ना, उससे बनने वाला बड़ा स्ट्रक्चर थोड़ा यूनिक होता है, उसमें कुछ यूनिक कैरेक्टर होते हैं जो उसके कॉन्स्टिट्यूएंट के अंदर देखने हमको नहीं मिलते हैं। ठीक है, क्या लिखा देखिए, प्रॉपर्टीज देखो, ऑल लिविंग फिनोमिना में हमें अंडरलाइंग इंटरेक्शंस देखने मिलते हैं। जो टिश्यू की प्रॉपर्टी होती है वे आ, हम कह वो, वो वास्तव में जो कांस्टेंट सेल होती है उनकी इंटरेक्शंस के कारण होती है। ऐसे ही जो सेल ऑर्गेनेल्स की प्रॉपर्टी होती है उनके अंदर जो मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं उनके इंटरेक्शंस होती है, पर एक अकेले मॉलिक्यूल में प्रॉपर्टी नहीं होती है, एक अकेली सेल में टिश्यू की प्रॉपर्टी नहीं होती है, लेकिन जब इंटरेक्शन जब जब ये ये इंटरेक्ट करते हैं तो ये प्रॉपर्टीज हमको देखने मिलती है। ठीक है, तो अब यदि हम इतने सारे कैरेक्टर को समझने के बाद, यदि हम इतने सारे कैरेक्टर को समझने के बाद लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करें और हम बोलें कि इनको कैसे हम डिफाइन करेंगे, क्या बोलेंगे इनके लिए, तो हम बोलेंगे लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं सेल्फ रेप्लिकेटिंग, अपने जैसी प्रतिकृति को उत्पन्न कर सकते हैं, दे आर इवॉल्विंग, ये अपने आप को लगातार विकसित कर रहे होते हैं, सेल्फ रेगुलेटिंग इंटरेक्टिव सिस्टम, इनके अंदर जो है वो अब एक प्रकार से लिविंग मैटर, इनके अंदर मेटाबॉलिज्म होती है और उस मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने वाला डीएनए होता है जो पूरी मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट कर रहा होता है, और ये अपने आसपास के एनवायरनमेंट को सेंस कर सकते हैं, capable of responding the external stimuli. अब देखो ये तो हो गई टेक्निकल, तकनीकी परिभाषा, टेक्निकल डेफिनेशन होती है लाइफ की, लिविंग बीइंग की। तो वो क्या है? Living being are the living organism are the self replicating, evolving and self regulating interactive systems capable of responding to external stimuli. Clear? अच्छा, रही बात सिस्टम की, तो हम किस तरह का सिस्टम है, ओपन सिस्टम है या क्लोज सिस्टम है? हम लोग ओपन सिस्टम है क्योंकि लगातार बाहर से हमको एनर्जी का इनपुट चाहिए होता है। ठीक है, क्लियर। अब ये तो बात हो गई लाइफ की प्रॉपर्टी की बात हो गई कि देखो ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, मेटाबॉलिज्म, तो मतलब जो मेटाबॉलिज्म है और कॉन्शियसनेस है, मेरी बात ध्यान सुनेगा, मेटाबॉलिज्म और कॉन्शियसनेस जो है वो लाइफ लिविंग बीइंग की डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है। सेल का सेलुलर फॉर्म ऑफ लाइफ, यानी कोशिका, cell as a structural unit, वो भी डिफाइनिंग प्रॉपर्टी में आता है, लेकिन ग्रोथ और रिप्रोडक्शन डिफाइनिंग प्रॉपर्टी में नहीं आते। Clear? And also self consciousness is limited to human being only. ठीक है, अब आते हैं हम कि जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं के, तो एक स, एक जैसे लिविंग ऑर्गेनिज्म जो एक जगह पर रहते हैं, एक ग्रुप बना के रहते हैं, उन्हें हम एक पॉपुलेशन कहते हैं, और उस पॉपुलेशन के जीवित जी, के जीव आपस में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, वे एक प्रजाति का निर्माण करते हैं, एक स्पीसीज को बनाते हैं। वो स्पीसीज आपस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकती है। और बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट ऑफ स्पीसीज को दिया था मेयर ने। मेयर ने बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट ऑफ स्पीसीज का दिया। उन्होंने बताया कि दो प्रजातियों के बीच में, दो स्पीसीज के बीच में रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन देखने मिलता है। दो स्पीसीज आपस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो नहीं कर सकती है, यदि करती हैं तो फर्टाइल ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस वो नहीं कर पाएंगी। ठीक है, साइंटिस्ट कहते हैं कि हर एक different type of plant, animal और ऑर्गेनिज्म एक प्रजाति है। और अब तक हम जो है ऐसा अंदाजा लगा, हमें जो जानकारी है वो है कि ऑलमोस्ट 1.7 से लेकर 1.8 मिलियन स्पीसीज हमें ज्ञात हैं। और ये जो प्रजातियां हैं ये पूरे अर्थ पर जो है डिस्ट्रीब्यूटेड हैं और यही जो, जो इनका जो वेरियस टाइप होता है वही बायोडाइवर्सिटी को बनाता है। बायोडाइवर्सिटी के पैटर्न की बात करें हम तो पोल से लेकर इक्वेटर तक, जब आप ध्रुवीय हिस्से से इक्वेटर तक आते हैं, भूमध्य रेखा तक आते हैं, तो लगातार बायोडाइवर्सिटी बढ़ती रहती है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में बायोडाइवर्सिटी अधिक है as compare to the temperate forest, और टेम्परेट फॉरेस्ट में बायोडाइवर्सिटी अधिक है as compare to the polar forest या टैगा और टुंड्रा फॉरेस्ट। ठीक है, फिर अब इतनी सारी प्रजातियां हैं, सबको लोग अलग-अलग नाम से पुकारते हैं। तो लोकल नेम जो होते हैं, जैसे आप तमिलनाडु में जाओगे तो आलू को कुछ और बोल रहे होंगे कि आप जो है केरल में जाएंगे कुछ अलग बोल रहे होंगे कि गुजरात में आएंगे, महाराष्ट्र में, तो एक ही चीज के अलग-अलग नाम हो सकते हैं। लोकल नेम, लोकल नेम जो होते हैं वो लोकल लैंग्वेज से ड्राइव होते हैं, तो वो कंफ्यूज करते हैं क्योंकि दूसरे आदमी को वो लैंग्वेज आती नहीं है तो वो नाम को समझ नहीं पाता है। इसलिए हमें साइंटिफिक नॉमेनक्लेचर की रिक्वायरमेंट होती है। और साइंटिफिक नॉमेनक्लेचर जो होता है, why, why we need that thing, क्योंकि हम जो है यदि इटली के अंदर भी हम पेपर को प्रेजेंट कर रहे हैं, कोई अपना रिसर्च बतला रहे हैं, तो हमने किस प्लांट पे किया उस प्लांट का हम साइंटिफिक नेम बता देंगे तो इटालियन आदमी भी समझ जाएगा, उसको चाइनीज आदमी भी समझ जाएगा कि कौन सा प्लांट था। लेकिन यदि हमने अपने, अपने भाषा में बोल दी, मैं अपने रीजनल लैंग्वेज में हमने कोई प्लांट का नाम ले दिया, हमने कहा कि सीताफल, ये सीताफल के सीड है। अब सीताफल पता चाहिए चीनी आदमी को नहीं मालूम सीताफल क्या है, रामफल क्या है, नहीं मालूम के। और ये जो है वो इटालियन आदमी को भी, इटली, इटालियन व्यक्ति को भी नहीं मालूम है, रशियन को भी नहीं मालूम है के जो नॉर्वेजियन लोग आए हुए हैं उनको भी नहीं मालूम, हॉलैंड के निवासियों को भी नहीं मालूम कि भैया तुम्हारा कौन सा सीताफल है। आपने बोला कस्टर्ड एप्पल, तो कस्टर्ड एप्पल अंग्रेज तो समझ गया कि हाँ भैया कस्टर्ड एप्पल सीताफल को अंग्रेजी में बोलते हैं ये लोग, ठीक है, मतलब यही सीताफल है, कस्टर्ड एप्पल बोला है तो। लेकिन वो चाइनीज नहीं समझ पा रहा, रशियन नहीं समझ पा रहा। लेकिन जब आपने साइंटिफिक नेम का इस्तेमाल किया तो वो साइंटिफिक नेम जो होते हैं वो नाम जो है उसको सब जानते हैं, सब एवरीबॉडी नोज that that thing के। तो ये इसलिए नॉमेनक्लेचर का रिक्वायरमेंट होता है, ठीक है। नॉमेनक्लेचर से पहले सबसे पहला काम, एंड बिफोर नॉमेनक्लेचर आपको सबसे पहले तो जीव को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, उसका आपको डिस्क्रिप्शन देना पड़ेगा कि किस तरह का जीव आपने देखा है, किसको नाम देना आप चाह रहे हैं। तो आइडेंटिफिकेशन जो होता है वो नॉमेनक्लेचर से पहले करना होता है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम उसको डिस्क्राइब करते हैं, मतलब उसका कैरेक्टराइजेशन करते हैं, कैरेक्टर्स देखते हैं, उसको हम आइडेंटिफाई करते हैं, देन उसके बाद हम फिर नॉमेनक्लेचर पर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब इंटरनेशनल बॉडीज होती है बेटा, है ना, जो साइंटिफिक नॉमेनक्लेचर उनके लिए बाकायदा इंटरनेशनल बॉडीज होती हैं।
इनके फुल फॉर्म याद रखिएगा। आईसीबीएन, आईसीबीएन की बात करें हम, international code for botanical nomenclature, ठीक है। ICZN international code of zoological nomenclature, ठीक है बेटा, ये याद रखना है आपको। तो सिंपल सी बात है कि मैंगो का यदि नाम देना है तो आईसीबीएन नाम देगा, के आर्थ्रोपोडा का किसी का नाम देना है तो वो आई, आईसीजेडएन नाम देगा उस कट के। हर एक साइंटिफिक नेम जो होता है उसमें दो वर्ड होते हैं उसके अंदर के, इसीलिए हम कहते हैं कि बाइनोमियल सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर के every scientific name is having two words के। और बाइनोमियल सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर को कैरोलस लीनियस ने दिया था। इन्होंने अपना नाम भी ऐसे रख लिया, इनका नाम था कार्ल वॉन लिने, इनका नाम था कार्ल वॉन लिने और इनने अपना नाम कर लिया कैरोलस लीनियस, ठीक है। तो केवल इनके नाम का कोई, ये कोई साइंटिफिक नेम नहीं है, इन्होंने बताने के लिए कि भाई दो वर्ड होना चाहिए नाम में के। तो कैरोलस लीनियस जो है उन्होंने बताया कि साइंटिफिक नाम जो है दो वर्ड के होते हैं। फर्स्ट वर्ड जो है वो जेनरिक नेम होता है जो जीनस को रिप्रेजेंट करता है। सेकंड वर्ड जो है स्पेसिफिक एपिथेट होता है जो कि स्पीसीज को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। देखो जैसे मैंगो का साइंटिफिक नेम है मेंजीफेरा इंडिका, तो मेंजीफेरा क्या हो गया इसमें, ये हो गया जीनस, और इंडिका क्या हो गया इसका स्पीसीज हो गया। के देयर आर सर्टेन रूल्स, और एग्जाम में क्वेश्चन आता है बेटा कि नॉमेनक्लेचर के यूनिवर्सल रूल क्या होते हैं। याद रखिएगा, चाहे आप कुछ भी कहीं भी कोई नाम देने जा रहे, जा रहे हैं तो आपको नाम देने के लिए सबसे पहले जिस लैंग्वेज को प्रेफर करना है वो लैटिन लैंग्वेज है। लैटिन एक इवॉल्व भाषा है, इवॉल्व लैंग्वेज है जिसमें कि बड़े परिवर्तन नहीं होना है, एक फिक्स लैंग्वेज है, इसमें इसमें नया ग्रामर या नए वर्ड्स इसके अंदर नहीं आते हैं। तो तो इस रिस्पेक्टिव ऑफ ओरिजिन कि चाइना में खोजा है कि आपने इंडोनेशिया में खोजा है कि अरब में कहां क्या खोजा है उससे मतलब नहीं है, मतलब ये कि साइंटिफिक नाम देना है तो आपको लैटिन भाषा का इस्तेमाल करना पड़ेगा, इट शुड बी लैटिनाइज्ड के। और राइट लिखने के लिए आपको यदि आप लिखते हैं इसको तो आपको इटालिक्स में इसको आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है, रिटर्न इन इटालिक्स, तिरछे से वर्ड जो होते हैं उसे उस वैसे लिखना पड़ता है, ठीक है। और फर्स्ट वर्ड जो होता है वो जीनस को रिप्रेजेंट करता है, सेकंड वर्ड स्पीसीज को रिप्रेजेंट करता है। जब आप हाथ से लिखेंगे तो आपने जैसे मैंने कहा ना कि आपने हाथ से लिखा मान लो तो मैंजीफेरा इंडिका आपने लिखा। अब देखो कंप्यूटराइज में तो आप आराम से इटालिक फॉन्ट चुनोगे तो वो तिरछा सा के इटालिक लिखा जाएगा, ठीक है। हाथ से लिखा आपने, आपने लिखा इसको मेंजीफेरा, आपने लिखा मेंजीफेरा इंडिका, ठीक है। तो अब आप लिखने के बाद में आप इसको अंडरलाइन करेंगे अलग अलग, कि ये दो अलग अलग नाम है, ठीक है, अलग अलग के। पहला है वर्ड है मेंजीफेरा, दूसरा है इंडिका, ठीक है। ज्वाइंट दोनों को जुड़ा हुआ नहीं लिखेंगे, दोनों को एक एक सिंगल लाइन से जो है दोनों को जो है हम कवर नहीं करेंगे बेटा। और हमेशा जो जीनस है वो कैपिटल लेटर से शुरू होगा और स्पीसीज जो होता है वो स्मॉल लेटर से शुरू होगा। गलती यदि आप, आप, आपने ऐसा लिख दिया, आपने ऐसा लिख दिया इसको, इसको मान लो आपने ऐसा लिख दिया तो ये गलत है, ये गलत है, ठीक है। आपने जो है वो एक अकेला अंडरलाइन कर दिया तो वो भी गलत है, समझ गए ना आपके। तो आपको छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं इनके। तो जब हैंड रिटन होगा तो आप उसको जो है वो क्या करेंगे, आप अंडरलाइन करेंगे, सेपरेट सेपरेट वर्ड को अंडरलाइन करेंगे। फर्स्ट वर्ड जो है वो क्या होता है, कैपिटल लेटर शुरू होगा, सेकंड वर्ड जो है आपका स्मॉल लेटर शुरू होगा बेटा। जीनस कैपिटल लेटर से लिखेंगे, स्पीसीज को आप स्मॉल लेटर से लिखेंगे आपके। और याद रखिएगा बेटा कि कभी कभी से हमने क्या मेंजी, मेंजीफेरा इंडिका और लास्ट में लिखा है यहाँ पे, लास्ट में यदि हम बात करें यहाँ पे कि लास्ट में लिखा हुआ है यहाँ पे लिन, ठीक है, या केवल एल लिखा है, तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, स्पीसीज के नाम के बाद में यदि कोई लेटर लिखा हुआ है, कोई शॉर्ट एब्रीविएशन वर्ड लिखा हुआ है, तो वो उस साइंटिस्ट के नाम को बतलाता है, उस ऑथर के नाम को बतलाता है जिसने वो ना साइंटिफिक नेम दिया है या उस प्लांट का उन्होंने स्टडी किया है, ठीक है। अब बात करते हैं हम क्लासिफिकेशन की। क्लासिफिकेशन का मतलब होता है जीवों को ग्रुप में, सब ग्रुप में, यानी समूहों में, उपसमूह में बांटना, वो क्लासिफिकेशन आता है। उससे क्या होता है, अध्ययन की में आसानी होती है और एक ग्रुप के एक ऑर्गेनिज्म को समझकर हम उस पूरे ग्रुप की ओवरऑल जानकारी ले लेते हैं आपके। तो याद रखिएगा बेटा, जब आप, जब आप क्लासिफिकेशन को, को आप सर्टेन रूल्स के आधार पर, जब क्लासिफिकेशन में आप सर्टेन रूल्स के आधार पर करते हैं, आप कुछ कैरेक्टरिस्टिक डिसाइड करते हैं, उनके आधार पर लिविंग ऑर्गेनिज्म को आप को आप जो है वो ग्रुप में बांटते हैं, तो उसको हम टैक्सोनॉमी कहते हैं। तो याद रखिएगा बेटा कि टैक्सोनॉमी का मतलब होता है जब क्लासिफिकेशन में हम सर्टेन रूल्स को, को अप्लाई करते हैं, कुछ कैरेक्टर डिसाइड करते हैं कि इनके आधार पर हम जीवों को बांटेंगे, तो वो टैक्सोनॉमी कहलाता है। हर एक ग्रुप जो टैक्सोनॉमी के अंदर होता है उसे हम एक टैक्सॉन कहते हैं, टैक्सा कहते हैं उसे हम, ठीक है, याद रखिएगा। तो टैक्सोनॉमी में कुछ स्टेप फॉलो करते हैं आप। आप क्या करते हैं, सबसे पहले जीव को आप जो है उसके कैरेक्टर्स को बतलाते हैं, कैरेक्टर को देखने के बाद उसे आइडेंटिफाई करते हैं, आप उसे फिर अलग ग्रुप में क्लासिफाई करते हैं, देन उसको आप नाम देते हैं, नॉमेनक्लेचर करते हैं। तो ये स्टेप दिमाग में रखना बेटा, एनसीईआरटी के स्टेप है, इंपॉर्टेंट है ये, characterisation, identification, classification and nomenclature, ये सारे स्टेप टैक्सोनॉमी में हम फॉलो करते हैं। इनके शुरुआत में ह्यूमन बीइंग ने जो भी ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई किया था वो अपने यूज के आधार पर, किसको हम खा सकते हैं, किसको नहीं खा सकते हैं, कौन सा जहरीला है, कौन सा दवा के रूप में इस्तेमाल होगा, ऐसे प्लांट को उन्होंने क्लासिफाई किया था यूज के आधार पर। ठीक है, अब मॉडर्न साइंटिस्ट कहते हैं कि लिविंग ऑर्गेनिज्म का आपस में एक दूसरे के साथ में संबंध होता है, यानी सारे जीवित जीव कहीं ना कहीं आपस में कनेक्टेड है, जुड़े हुए हैं। तो जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं और उसमें हम पहले से प्रेजेंट हैं जो पुराने जो, अ, प्लांट्स हैं उनके भी जीवन को हम कनेक्ट करते हैं, हम क्या करते हैं, हम जो है इवोल्यूशन को भी कंसिडर करते हैं। मतलब जब क्लासिफिकेशन में हम इवोल्यूशन हिस्ट्री को भी कंसिडर करते हैं और जीवों के आपस के अंतर संबंधों को देखते हैं, इंटर रिलेशनशिप को देखते हैं, जीवों के अपने से पहले वाले जीवों के साथ में इंटर रिलेशनशिप के साथ देखते हैं, तो मतलब हम फाइलोजेनी का इस्तेमाल करते हैं। फाइलोजेनी का मतलब होता है evolutionary history of an organism, एक जीव का जैव विकासी इतिहास को भी शामिल करते हैं क्लासिफिकेशन में, टैक्सोनॉमी में तो हम सिस्टमैटिक्स कहते हैं उसको। तो याद रखिए सिस्टमैटिक्स मतलब systematic arrangement of the organism. और इसको, इस वर्ड का इस्तेमाल जो है लीनियस ने भी किया, उन्होंने अपनी बुक का नाम रखा सिस्टम नेचुरली नाम लिखा रखा उन्होंने। और इसको जो सिस्टमैटिक्स है इसमें हम फाइलोजेनी को, इवोल्यूशन हिस्ट्री को हम इसमें इंक्लूड करते हैं, ठीक है, क्लियर। अब बात करते हैं हम टैक्सोनॉमिक हायरार्की की बात करते हैं। देखो बेटा क्या होता है कि टैक्सोनॉमी की हायरार्की की बात करें तो सबसे बड़ी, सबसे बड़ी कैटेगरी ने जो हायरार्की है उसमें तकरीबन हमको सेवन रैंक देखने मिलती है, सेवन रैंक हमको इसमें देखने मिलती है, सात हमको स्तर या रैंक देखने मिलते हैं। सबसे बड़ी रैंक जो है वो है किंगडम, किंगडम, ठीक है, सबसे बड़ी नहीं तो there are only five kingdom, kingdom Monera, Protista, Plantae, Fungi और एनिमल। सबसे बड़ा होता है किंगडम के। एक किंगडम के अंदर कई सारे फाइलम होते हैं, एक किंगडम के अंदर कई सारे फाइलम होते हैं, एक किंगडम में कई सारे फाइलम होते हैं, ठीक है। एक फाइलम में कई सारी क्लास होती है, एक फाइलम में कई सारी क्लास होती है इसमें, ठीक है। एक क्लास में कई सारे ऑर्डर होते हैं, एक क्लास में कई सारे ऑर्डर होते हैं, ठीक है। एक ऑर्डर में कई सारी फैमिली होती है, ठीक है। एक फैमिली में कई सारे जीनस होते हैं और एक जीनस में कई सारी स्पीसीज हो सकती हैं, ठीक है। मतलब ये लार्जेस्ट कैटेगरी है, ये सबसे बड़ा ग्रुप है ये, ठीक है। और स्पीसीज स्मॉलेस्ट कैटेगरी है, ठीक है। जिस कैटेगरी का वास्तविक अस्तित्व है, यानी जो वास्तव में पाई जाती है वो है स्पीसीज। स्पीसीज का रियल एग्जिस्टेंस होता है, वास्तव में दिखाई पड़ती है। फिर एक समान दिखने वाली प्रजातियों को हम एक साथ रखते हैं तो जीनस बनता है। एक समान दिखने वाले जीनस को एक साथ रखते हैं तो एक फैमिली बनती है। एक साथ, एक समान फैमिली को हम एक, एक बड़े ग्रुप में रखते हैं तो एक ऑर्डर बनता है। एक साथ दिखने वाले ऑर्डर को एक साथ रखते हैं तो क्लास बनता है। फिर क्लास से फाइलम बनता है, सबसे बड़ा होता है किंगडम के। सबसे यूनिक कैरेक्टर, सबसे स्पेसिफिक और यूनिक कैरेक्टर आपको स्पीसीज में देखने मिलेंगे। सबसे कॉमन जनरल कैरेक्टर आपको जो है वो सबसे बड़ी कैटेगरी किंगडम के अंदर आपको देखने मिलेंगे। आप बोलते हो सभी एनिमल हेटेरोट्रॉफ होते हैं, आपने बोला सभी एनिमल हेटेरोट्रॉफ होते हैं, तो आपने सीधी बात की किंगडम एनिमेलिया में सभी जीव जो है वो हेटेरोट्रॉफ होते हैं, चाहे वो कोई भी एनिमल हो वो हेटेरोट्रॉफ ही होगा, वो के कोई डाउट नहीं, एक जनरल विशेषता होगी। के अब आपने बोला, आपने कहा कि कुछ एनिमल ऐसे हैं जिनमें हमको मेंस्ट्रुअल साइकिल देखने मिलती है और वे बाइपेडल लोकोमोशन करते हैं, उनमें इवॉल्व ब्रेन होता है और वे सबसे तेज जीवों में से एक हैं और जो बायोडायवर्सिटी के लिए बड़ा खतरा है। आप झट समझ गए, अरे सर आप तो बात कर रहे हो, जब आपने बोला ऐसे जीव जिनमें मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, आपने प्राइमेट्स की बात कर दी, फिर आपने कहा बाइपेडल लोकोमोशन करते हैं, तो आपने कहा हाँ भाई प्राइमेट्स की बात कर रहे हैं, उसमें ऐप की बात कर रहे हैं आपके, फिर आपने कहा कि वो दो पैरों पर चल सकता है, उसने औजार खोज लिए, बहुत सारी चीजें हमने बात की, तो आपने कहा अरे आप तो होमोसेपियंस मनुष्य की बात कर रहे हैं आपके। तो वास्तव में क्या होता है, जब जब मैंने और डिफाइन, मैंने आपको और डिटेल में आके बतलाया कि ज्वाइंटेड लेग्स होते हैं, काइटिनस एक्सोस्केलेटल होता है, तो आपने झट से समझ गए आप। मैंने कहा ज्वाइंटेड लेग होते हैं, काइटिनस एक्सोस्केलेटल होता है, बुक लंग्स देखने मिलते हैं, मेलपिजन ट्यूब्यूल्स देखने मिलते हैं। आपने कहा अरे सर कहां बात कर रहे हो, आर्थ्रोपोडा की बात कर रहे हो। हमने कहा कि सॉफ्ट बॉडी होते हैं, बॉडी अनसेगमेंटेड होती है, रेडुला पाया जाता है उनके अंदर और बाहर कैलकुलस सेल होता है, कवच होता है। हाँ, आप कह बोले कि सर आपने ऐसा बताया, इतने करेक्टर बताया आपने, आपने मोलास्का के बारे में बात किया। मैंने कहा कि कैलक्रियस एंडोस्केलेटल होता है, बॉडी स्पाइनी होती है, एडल्ट जो है बाइलेटरल सिमेट्री को, जो एडल्ट जो है वो रेडियल सिमेट्री शो करता है, पर लार्वा में बाइलेटरल सिमेट्री होती है। आपने कहा कि सर इकाइनोडर्मेटा, झट से बोला कि नहीं बोला आपने? लेकिन मैं बोलूं आपसे हेट्रोट्रॉफ होते हैं। अब आपने कहा सर ये तो बहुत बड़ी बात बोल दी आपने, हेट्रोट्रॉफ होते हैं मतलब वो तो फंजाई भी हो सकते हैं, एनिमल भी हो सकते हैं। हमने कहा हेट्रोट्रॉफ होते हैं, इंजेस्टिव मोड ऑफ न्यूट्रिशन है। आपने कहा हाँ आप एनिमल्स की बात कर रहे हैं, लेकिन एनिमल तो बहुत तरह के होते हैं दादा, बहुत तरह के होते हैं। तो मतलब यह है कि जैसे जैसे आप बड़ी कैटेगरी में पहुंचते हैं तो बहुत जनरल फीचर पे बात करते हैं और वो, वो उनमें जीवों के बीच में बड़ी डिफरेंस हम देखने हमको मिल सकता है, ठीक है। लेकिन जब आप स्पीसीज की बात करते हैं, लोअर कैटेगरी पर बात करते हैं, तो मोर स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन की बात करते हैं आप, ठीक है, ठीक। हर एक कैटेगरी ने देखो टैक्सोनॉमी के अंदर हर एक कैटेगरी को हम एक टैक्सॉन बोल सकते हैं। स्पीसीज भी एक टैक्सॉन है, जीनस भी एक टैक्सॉन है, फैमिली भी एक टैक्सॉन है, भाई कैटेगरी है ना उसकी, उसके ऑर्डर भी एक टैक्सॉन है, क्लास भी एक टैक्सॉन है, फाइलम भी एक टैक्सॉन है के। तो कहने का मतलब है taxonomic category of any rank, किसी भी स्तर की टैक्सोनॉमिक कैटेगरी को क्या बोलते हैं हम, टैक्सॉन कह सकते हैं। Taxonomic category of any rank, किसी भी स्तर की टैक्सोनॉमिक कैटेगरी को हम बेटा टैक्सॉन कह सकते हैं। क्लियर, ठीक है। चलिए तो पहले बात कर लेते हैं स्पीसीज के बारे में हम।
आपको बतलाया मैंने बेटा, group of individual organism with fundamental similarities, distinct morphological differences देखने मिलते हैं और रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन हमको देखने मिलता है। ये होता है, this is the biological concept of species, species की जैविक अवधारणा है, ठीक है ना, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन का होना। फिर रिलेटेड स्पीसीज के ग्रुप से जीनस बनेगा, ठीक है, जीनस के अंदर जो है वो रिलेटेड स्पीसीज होंगे। जैसे देखो पोटैटो और ब्रिंजल दोनों का जीनस है सोलेनम, पोटैटो का साइंटिफिक नेम है सोलेनम ट्यूबरोसम और बैगन का, ब्रिंजल का साइंटिफिक नेम होता है सोलेनम मेलोन्जिना, ठीक है। तो अब देखो दोनों का जीनस सेम है पर स्पीसीज अलग अलग है। ठीक है, लॉयन की बात करें, लॉयन का साइंटिफिक नेम है पैंथेरा लियो, ल्यूपर्ड का है पैंथेरा पार्डस और टाइगर का है पैंथेरा टिग्रिस। ये नाम आपको याद रखने हैं, ये एनसीईआरटी में रखें, इंपॉर्टेंट है बेटा, भूलना नहीं कि इसलिए मैंने दिखाया, नोट कर लो इसको, ठीक है। थोड़ा सा पिछले शॉर्ट नोट थोड़ा सा लिखना पड़ रहा है इसमें, पर लिखिए बेटा के आप बिल्कुल आलस्य नहीं करना है। ये जो आप ये जो नोट्स बनवा रहा हूं आपके में, ये आपके एग्जाम के पहले बहुत काम आएंगे आपके, आप कुछ नहीं पढ़ोगे, आप इनको ही पढ़ोगे उठा के, कि मुझे मालूम है कि इसलिए अच्छे से जो है वो नोट भी कीजिए, समझिए भी इस चीज को आपके। फिर फैमिली की बात करते हैं तो रिलेटेड जीनस एक साथ जुड़ेंगे तो फैमिली बनेगा, जैसे सोलेनम, पिटूनिया और धतूरा, genus Solanum, genus Petunia, genus Datura, तीनों की की फैमिली एक ही होती है, फैमिली सोलेनेसी होती है। पैंथेरा, जीनस पैंथेरा जिसमें टाइगर, लॉयन, ल्यूपर्ड शामिल है, और दूसरा जीनस होता है फेलिस, फेलिस में कैट शामिल है। ये दोनों जीनस जो होते हैं वो फैमिली फेलिडी में आते हैं, इसलिए तो हम बोलते हैं कि बिल्ली शेर की मौसी होती है, वो दोनों की फैमिली सेम होती है, ठीक है। फिर ऑर्डर की बात करते हैं, रिलेटेड फैमिली एक साथ रहेंगी तो एक ऑर्डर बनेगा। जैसे जो क-, जो हम कहते हैं कि फैमिली कॉन्वुलेसी जो होती है, फैमिली सोलेनेसी होती है, वो सब ऑर्डर पॉलिनोमियल्स में आते हैं, ठीक है। फिर जितने भी कॉर्निवोर होते हैं, जैसे हम डॉग फैमिली की बात करें, Canidae, Canidae is the dog family, Felidae is the cat family. तो डॉग और कैट फैमिली दोनों के दोनों कॉर्निवोरा ऑर्डर के अंदर आते हैं, ऑर्डर बड़ा ग्रुप होता है, ठीक है। फिर आते हैं क्लास की बात करते हैं, तो रिलेटेड ऑर्डर के मिलने पे क्या बनता है, क्लास बनता है। जैसे मैंने कहा कि प्राइमेटा, प्राइमेट्स एक ऑर्डर होता है, कॉर्निवोरा एक ऑर्डर होता है, लेकिन ये सब के सब आते हैं मैमल्स, क्लास मेमेलिया में आते हैं, मेमेलिया एक बड़ा ग्रुप होता है, ठीक है। फिर बात करते हैं फाइलम की। अब जो मेमेलिया है वे सा-, हम मेमेलिया की बात करें सब किस में आते हैं, ये कॉ-, ये जो है मेमेलिया हुए, और वो स-, बाकी जो, जो एनिमल है वो किस में आएंगे बेटा, कॉर्टा में आएंगे। कि मैंने कहा जो जो मैमल्स की बात करें हम के हम जो है वो, आ, बाकी दूसरे एनिमल जिनमें, जिनमें भी वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट उनकी बात करें हम के, फिशेस की बात करें हम, एम्फीबिया की बात करें हम के, तो, आ, इसके अलावा हम जो है एवीज की बात करें, पक्षियों की बात करें, ये सब किस में आएंगे, वो सब कॉर्डेटा के अंदर आएंगे। किस में आएंगे, कॉर्डेटा में आएंगे। क्लियर। प्लांट्स में फाइलम को हम डिवीजन कहते हैं, प्लांट्स में फाइलम के बजाय हम डिवीजन वर्ड का यूज करते हैं, ठीक है ना।
फिर एक समान डिवीजन या एक समान फाइलम के मिलने पर क्या बनता है, एक बड़ा किंगडम बनता है बेटा के। तो किंगडम सबसे बड़ी कैटेगरी होती है, कुल 5 किंगडम पाए जाते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, point number 37 is the very very important point. वो कहता है कि जैसे जैसे as we go higher from species to kingdom, जैसे जैसे हम स्पीसीज से किंगडम की ओर जाते हैं वैसे वैसे कॉमन कैरेक्टरिस्टिक की संख्या से चीजें घटने, दो जीवों के बीच में जितने कॉमन कैरेक्टर हैं वो घटने लगते हैं, क्योंकि आपने हेटेरोट्रॉफ बोला वो सब है, लेकिन आपने बाकी कैरेक्टर तो कंपेयर नहीं किए, बाकी कंपेरेटिव कैरेक्टर जो है वो दूर दूर होने लगते हैं, क्योंकि डाइवर्सिफाइड जितना बड़ा ग्रुप होगा उतने विभिन्न प्रकार के, के जो है वो वहां पर और एनिमल शामिल होंगे, जितना छोटा ग्रुप होगा उतना क्लोज रिजेम्बलेंस वाले होंगे वो, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Lower the taxa more the characteristic that members within the taxon set के, जितना छोटा टैक्सॉन होगा, जितना छोटा कैटेगरी होगा, उतने अधिक कैरेक्टरिस्टिक जो है मेंबर्स के बीच में कॉमन होंगे वो, ठीक है ना, क्लियर। तो हायर द कैटेगरी, जितना बड़ा कैटेगरी होता है उतना अधिक जीवों के बीच में रिलेशनशिप को एस्टेब्लिश करना मुश्किल होता है। जब किंगडम एनिमेलिया बोल दिया तो अब आप करो पोरीफेरा को मैच करो आप मैमेलिया से, आप बोलोगे बहुत सारे कैरेक्टर तो मैच ही नहीं कर रहे हैं इसके साथ। सिलेंट्रेटा को मैच करो आप फिशेस से, बोनी फिशेस से, आप बोलोगे सर कैरेक्टर ही मैच नहीं कर रहे बहुत सारे। तो जितना आप जो है वो बड़ा कैटेगरी में जाएंगे ना, लेकिन आप मछलियों को, आप बोनी फिशेस को आपस में, ऑस्ट्रीइक्थियस को आप आपस में करोगे तो आप बोलोगे हाँ सर इनमें सारी मछलियों में कॉमन कैरेक्टर्स हमको देखने मिल रहे हैं, ठीक है। तो जितना छोटा कैटेगरी होगा उतना कॉमन फीचर देखने मिलेंगे, बड़े कैटेगरी में देखने नहीं मिलेंगे, ठीक है ना, क्लियर। अब देखिए टेबल इंपॉर्टेंट है बेटा, टेबल 1.1 NCERT का टेबल है, इंपॉर्टेंट टेबल में से एक है बेटा के। देखो मैन साइंटिफिक नेम क्या, Homo sapiens, genus Homo, family Hominidae, order Primata, class Mammalia, phylum Chordata, ठीक है। House fly scientific name Musca domestica, genus Musca, family Muscidae, order Diptera, class Insecta, Arthropoda है फाइलम इसका। Mango scientific name Mangifera indica, genus Mangifera, family Anacardiaceae, काजू फैमिली होती है, order Sapindales, class Dicotyledonae, division Angiospermae. Plants में हम डिवीजन वर्ड यूज करते हैं, ठीक है ना। वीट ट्रिटिकम एस्टाइवम साइंटिफिक नेम है इसका, ट्रिटिकम इसका जीनस है, एस्टाइवम स्पीसीज है, family Poaceae, order Poales, class Monocotyledonae और डिवीजन क्या है इसका, एंजियोस्पर्मी, ठीक है। ये टेबल के अंदर जो इंफॉर्मेशन दे रखी है बेटा वो एमसीक्यू बनकर आ सकती है, इसलिए इंपॉर्टेंट टेबल है, ठीक है।
अब बात करते हैं टैक्सोनॉमिक एड्स की बात करते हैं कि वर्गीकरण में हम किन ऐसे साधनों का प्रयोग करते हैं, कौन से ऐसे उपाय अपनाते हैं जिससे कि टैक्सोनॉमी करने में आसानी होती है। तो नंबर एक, हर्बेरियम के। हर्बेरियम क्या होता है? ये एक स्टोर हाउस होता है और रिपोजिटरी होती है फ्यूचर यूज के लिए, जिसमें कि हम ड्राइड प्लांट्स को हम ड्राइड करके सुखा के प्रेस करके उनको हम एक शीट पर अरेंज करते हैं हमके, तो उसे हम हर्बेरियम शीट कहते हैं। हर्बेरियम शीट पर किस डेट को कलेक्शन किया गया है, कहां से कलेक्शन किया गया है, ये लिखना पड़ता है। इंग्लिश नेम क्या है उस प्लांट का वो लिखना पड़ता है, लोकल नेम क्या है वो लिखना पड़ता है, बॉटनिकल नेम क्या है वो लिखना पड़ता है, ठीक है, फैमिली क्या है ये लिखना पड़ता है, किसने कलेक्ट किया वो लिखना पड़ता है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन हर्बेरियम शीट पर प्रेजेंट होती है जिस पर कि प्लांट को हम जो है वो चिपकाते हैं, अटैच करते हैं। ये एक प्रकार से प्लांट का एल्बम होता है जिसको हम प्लांट को ड्राइड करके सुखाकर प्रेस करके उसको हम तैयार करते हैं, ठीक है। और ये क्विक रेफरेंस सिस्टम होता है टैक्सोनॉमिक स्टडीज के लिए, ठीक है। बॉटनिकल गार्डन की बात करें तो ये ऐसे बगीचे होते हैं जहां पर हम स्पेसिफिक प्लांट्स को लगाते हैं और हर एक प्लांट के नाम की हम लेबलिंग करते हैं, उसकी फैमिली को लिखते हैं और इन प्लांट को हम वो कंडीशन प्रोवाइड करते हैं जो इनको ग्रो करने के लिए जरूरी होती है। तो एक प्रकार से हम ऐसा कहते हैं कि एक प्रकार से जो है वो आ, कलेक्शन ऑफ लिविंग प्लांट होता है फ्यूचर रेफरेंस के लिए। सबसे फेमस बॉटनिकल गार्डन जो है वो क्यू इंग्लैंड के अंदर है, इंडियन बॉटनिकल गार्डन जो है वो हावड़ा के अंदर है, नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है लखनऊ में है। ये सबसे बड़े बॉटनिकल गार्डन में से एक है जहां पे डाइवर्सिफाइड प्लांट को लगाया गया है। बॉटनिकल गार्डन में जाके आप लिविंग प्लांट्स को देख सकते हैं। हर्बेरियम में आपको लिविंग प्लांट देखने नहीं मिलेंगे, हर्बेरियम में आपको डेड प्लांट देखने मिलेंगे, उनकी शीट में प्रेस्ड शीट आपको देखने मिलेगी। बायोलॉजिकल म्यूजियम में क्या होते हैं, हम एनिमल्स के स्केलेटल को रखते हैं, हम ड्राइड इंसेक्ट को मारकर उनको जो है वो पिन करके रखते हैं। यहाँ पे हम के हम कई एनिमल्स को फॉर्मेलिन में प्रिजर्व करके रखते हैं उनको हम तो ये, और कई एनिमल की स्टफिंग करते हैं, पक्षियों में हम उनके उस फ्लैश को निकाल के भूसा भर देते हैं, वैसे स्टफिंग करते हैं। तो म्यूजियम जो होते हैं एक प्रकार से जो है कलेक्शन होते हैं, प्रिजर्व प्लांट और एनिमल को रखा जाता है स्टडी करने के लिए। जूलॉजिकल पार्क जो होते हैं बॉटनिकल गार्डन के समान ही होते हैं, फर्क इतना सा होता है कि जूलॉजिकल पार्क में हम जू में हम एनिमल्स को रखते हैं और लिविंग एनिमल को हम वो सारी कंडीशन प्रोवाइड करते हैं जो उनको नॉर्मल, नॉर्मल, रिप्रोड्यूस करने में, नॉर्मल उनके, उनकी लाइफ के लिए जरूरी होती है। जैसे कि बॉम्बे के अंदर भी एक जू में पेंगुइन को रखा गया है, तो वहां पेंगुइन को रखने के लिए उन्होंने बाकायदा बर्फ लगाया हुआ है सत्रह उन्होंने, ताकि वो वहां पर रह सके, उनको वैस-, वैसा ही इन्वायरमेंट प्रोवाइड किया जैसा उनको चाहिए होता है। तो जू जो होता है वो भी रेफरेंस के लिए होता है, वहां पर डिफरेंट एनिमल को हम एक साथ रखते हैं सुरक्षित प्रोटेक्टेड एनवायरमेंट के अंदर, ठीक है। इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट बेटा टर्म है वो है की। की क्या होता है? की भी जो है वो एक प्रकार से वर्गीकरण में टैक्सोनॉमी में इस्तेमाल किया जाने वाला टैक्सोनॉमिक एड होता है, उसे हम की कहते हैं बेटा। और जो की होता है ना, मतलब ये एक तरह के क्लू होते हैं कि आपको किसी ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करना, और ये क्लू अलग-अलग है हर कैटेगरी के लिए, जीनस के लिए, स्पीसीज के लिए, फैमिली के लिए, हर एक कैटेगरी के अपनी स्पेसिफिक कीज होती हैं, उन की का हम इस्तेमाल करते हैं। तो की क्या होती है वास्तव में? देर आर टू ऑप्शन है हमेशा आपको, कि जो आपने बोला कि मैंने एक एक एनिमल देखा मैंने, उस एनिमल में जो है मुझे सिक्स लेग दिखाई पड़े। तो आपसे मैंने क्वेश्चन किया, जो एनिमल में सिक्स लेग दिखाई पड़े वो ज्वाइंटेड लेग्स थे, उसमें ज्वाइंट दिखाई पड़ रहे थे या सीधे फ्लैट लेग्स थे? आपने कहा ज्वाइंटेड लेग्स थे, ठीक है। फिर हमने उससे बोला कि जो आपने ज्वाइंटेड लेग देखे उसमें, फिर आपने हमने पूछा कि उसकी बॉडी के ऊपर जो है वो स्केलेटल था, एक्सोस्केलेटल बाहर ऊपर पंख तरह का कुछ स्केल्स थे उसके ऊपर, आपने कहा हाँ थे, तो हमने कहा एक्सोस्केलेटल प्रेजेंट, ठीक है। तो दरअसल क्या किया, आप इंसेक्ट की तरफ पहुँच रहे हैं। तो हर बार क्या हो रहा है, हर बार हम क्या कर रहे हैं कि every time I give it choice, मैं आपको दे रहा हूँ, दो आपको चीजें बतला रहा हूँ। आपने जो जीव देखा उसमें क्या लेग्स थे, आपने कहा थे, थे तो कितने थे, छह थे कि आठ थे, आपने कहा आठ छह थे। तो every time you have choice, तो हमेशा मैं आपको दो कैरेक्टरिस्टिक दे रहा हूँ, आप एक को चुन रहे हो। तो ऐसे जब आपको जो है विकल्प मिलते हैं और आप चुनते चुनते आंसर तक पहुँच जाते हैं तो आप उसे जीव को पहचान लेते हैं। तो जो की होती है वो सिमिलरिटी और डिसिमिलरिटी के आधार पर होती है। हमेशा कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर में आपको इंफॉर्मेशन दी जाती है, एक जोड़े में इंफॉर्मेशन मिलती है और इसको हम बोलते हैं कपलेट बोलते हैं। तो मैंने कहा ना आपसे, मैंने कहा कि जो जीव आपने देखा उसमें लेग्स थे या नहीं थे, थे या नहीं थे, थे। नंबर ऑफ लेग्स फोर सिक्स एट, आपने कहा सिक्स। आई बात समझे? तो आपके पास every time you have options, opportunities, और जिसमें आपको एक चुनना होता है कि फिर हर एक स्टेटमेंट, जैसे आपने एक को चुना तो आप एक कदम आगे बढ़ जाते हैं, तो आपको आगे चुनने में आसानी होती है। तो हर एक स्टेटमेंट की का जो है वो एक लीड कहलाता है, फिर आप लीड लेके आगे बढ़ाते हैं, अगले कैरेक्टर की बात करते हैं आप, ठीक है। तो हर एक टैक्सोनॉमिक कैटेगरी के लिए सेपरेट टैक्सोनॉमिक की होती है, और की जो होती है वो एनालिटिकल नेचर की होती है, एनालिटिकल नेचर की होती है, मतलब हम चीजों को देखते हैं, एनालिसिस करते हैं, फिर हम चुनते हैं कि क्या सही की है इसके लिए उपयोग करना है हमको, ठीक है। फिर फ्लोरा क्या होता है, एग्जाम के लिए मैं इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम में आने की संभावना है, मैं कह रहा हूँ आपसे आएगा मतलब आएगा, लो लिख लीजिए आप, बाद में आप याद करेंगे इस चीज को कि सर ने कहा था। Flora, actual account of habitat and distribution of plant in a एक गिवन एरिया में, एक दिए गए क्षेत्र में, जैसे मैं बोलूं कि लोनावाला, मुंबई के पास लोनावाला है, तो लोनावाला का फ्लोरा किस तरह का है, तो मतलब लोनावाला एक ज्योग्राफिकल लोकेशन हो गया, एक एरिया हो गया, उसमें कितने तरह के प्लांट पाए जाते हैं, क्या डाइवर्सिटी प्लांट की प्रेजेंट है। तो एक्चुअल अकाउंट ऑफ हैबिटेट, किस तरह का वहाँ पे हैबिटेट है, किस तरह का फॉरेस्ट है वहाँ पे, वो देखना पड़ेगा, किस तरह के प्लांट का डिस्ट्रीब्यूशन वो देखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये बेसिकली एक पर्टिकुलर एरिया में प्लांट की स्पीसीज का इंडेक्स है, मतलब इसमें वैरायटी ऑफ प्लांट्स को शामिल करोगे, एक एरिया में मिलने वा-, मिलने वाले सारे प्लांट को आप शामिल करोगे।
ठीक है, क्लियर। मैनुअल्स क्या होते हैं? Manuals are useful in providing information for identification of names of species found in an area के। मैनुअल्स एक तरह के समझ लीजिए डायरेक्टरी के समान है। मैनुअल एक तरह के डायरेक्टरी के समान होते हैं। जैसे डायरेक्टरी में फोन नंबर देखते हैं ना, कितने लोग यहाँ पे भोपाल में रहते हैं उनके नंबर क्या है, बॉम्बे में रहते हैं उनके नंबर क्या क्या के। तो मैनुअल क्या होते हैं बेसिकली, मैनुअल जो होते हैं वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं एक एरिया में प्रेजेंट जितने भी स्पीसीज हैं उनके साइंटिफिक नेम क्या है, उनके नाम किस किस नाम की स्पीसीज यहाँ पर प्रेजेंट है उसका डिटेल देते हैं वो, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है, तो हमने क्या कहा कि ये basically identification of name of species found in area, एक एरिया में मिलने वाली प्रजातियों के जो साइंटिफिक नेम है उनके नाम, कितनी प्रजातियां प्रेजेंट है उसके बारे में बतलाते हैं, ठीक है। जब मोनोग्राफ की बात करते हैं तो इसमें हम देखो बेटा फर्क है कि फ्लोरा में हम क्या बात कर रहे हैं, हम एक एरिया में मिलने वाले सारी प्लांट स्पीसीज की बात कर रहे हैं। मैनुअल में क्या बोल रहे हैं, हमें इस प्लांट से मतलब नहीं, जितनी भी स्पीसीज वहां प्रेजेंट है उस एरिया में उसकी डिटेलिंग की बात, नाम की बात कर रहे हैं हम। जब हम मोनोग्राफ कहते हैं तो मतलब हम एक पर्टिकुलर टैक्सॉन, एक पर्टिकुलर टैक्सॉन की बात कर रहे हैं कि एक, एक जो है, मान लो मैंने कहा कि ficus plant in Deccan plateau, ठीक है, डेक्कन के एरिया में, दक्कन के जो एरिया में जो फाइकस प्लांट है वो किस तरह के हैं, तो मतलब हमने क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि हम एक टैक्सॉन केवल फाइकस को देख रहे हैं, हम किसी और से मतलब ही नहीं हमको, के केवल एक टैक्सॉन की बात कर रहे हैं हमके, आई बात समझ में। तो कहने का मतलब यह है कि जब हम केवल एक पर्टिकुलर टैक्सॉन, अब यह हो सकता है फैम, एक पर्टिकुलर फैमिली की बात कर रहे हैं हम, एक पर्टिकुलर स्पीसीज की बात कर रहे हैं हम, एक पर्टिकुलर जीनस की बात भी कर सकते हैं, डिपेंड करता है, लेकिन एक टैक्सॉन तक हम सीमित रहेंगे केवल, तो वो होता है मोनोग्राफ कहलाता है। क्लियर? ठीक, अब बताओ ये हो गया चैप्टर पूरा के, मतलब सारे पॉइंट ने हमने कोई पढ़ा, अब आपने जो पॉइंट, जो आपने शॉर्ट नोट्स लिखे हैं ना, आप देखो उठा के एनसीईआरटी, आपने सारे पॉइंट, सारे की पॉइंट आपने कवर कर लिए के। अब इसको जब रिवाइज करेंगे तो 15 मिनट में आप 20 मिनट में इसको आप रिवाइज कर लेंगे आप, और मल्टीपल टाइम रिवाइज करना है हमें, हमें कोई पॉइंट नहीं भूला, मल्टीपल टाइम हमको रिवाइज करना है, हमें टेस्ट एक भी मिस नहीं करना है, हमें डीपीएस एक भी मिस नहीं करना है, हमें परफॉर्मेंस शीट को मजाक नहीं समझना है, उसको पढ़ना है, ठीक है। एक बार, एक बार पढ़िए उसको, काम की बेटा, बहुत काम की है, ठीक है, क्योंकि हमें नहीं मालूम कि पेपर का लेवल क्या रहेगा। हम इतना मानकर चलते हैं कि चलो ठीक है कि पिछले दो बार से हम देख रहे हैं कि पेपर जो है वो neet का पेपर जो है वो, आ, NCERT पर बेस्ड है, लेकिन हमको कंपटीशन में तैयार रहना पड़ेगा कि पेपर का लेवल थोड़ा भी वेरी करे ना तो हमको वहां पर सरेंडर नहीं करना है। मैं कह रहा हूं आपसे, मैं आपको 100% एनसीईआरटी तो आपके मुंह जवानी है बेटा, एनसीईआरटी आपको फोड़ क्या हो गया एनसीईआरटी में, सोचो ही मत कुछ आगे पीछे, लेकिन थोड़ा सा कवरेज अपना ऊपर रखोगे बेटा तो सेफर साइड रहोगे, ठीक है ना, ठीक है। चलिए, तो आज का लेक्चर थोड़ा छोटा है, उम्मीद है चीजें सब समझ में आपको आई होंगी बेटा, और खूब सारे एमसीक्यू। अब, अब एक क्या करना चाहिए, एक्सक्लूसिव लेक्चर देखने के बाद में जाओ अपना ऑन डिमांड टेस्ट ऑन करो, लिविंग वर्ल्ड का एक ऑन डिमांड टेस्ट देके देखो, पुराने जो डीपीएस में लिविंग वर्ल्ड में जो क्वेश्चन आए हैं उनको एक बार रिकॉल करो, उसको आप देखो बेटा, है ना। तो ऐसे करके जो है आप जो है वो चीजों को आप जो है वो रिवाइव, अपनी एमसीक्यू बुक खोलो, उससे क्वेश्चन लगाओ बेटा, है ना, तो फायदा मिलेगा, ठीक है ना। तो चलिए पढ़ते रहिए और ठंड के समय मौसम में इस समय जो है वो अपना ध्यान भी रखिए बेटा, ठीक है ना, क्योंकि कॉमन कोल्ड भी थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, ठीक है, क्योंकि अभी कोरोना कॉमन कोल्ड सिम्टम समझ में नहीं आ रहा है, तो थोड़ा अपना ध्यान रखिए आप, है ना। और थोड़ा भी गला खराब होता है तो गुनगुने पानी, पा, पानी को लीजिए, गार्गल कीजिए, गुनगुने पानी में थोड़ा नमक डाल के गार्गल कीजिए उसमें, ठीक है ना, है ना। और ठंड में जब भी कभी बाहर निकलते हो तो अपने कान कवर, मुझे मालूम है लड़कों को बड़ी समस्या होती है कान कवर करने में, क्योंकि कान कवर करते हैं ना तो हेयर स्टाइल बिगड़ जाता है, ठीक है। तो भैया ऐसा है कि ठंड के मौसम में तुम्हारा हेयर स्टाइल कोई नहीं देखने वाला है, और कोई भी आज तक किसी को ऐसा लग रहा हो ना, किसी को ये गलतफहमी है कि हेयर स्टाइल देखकर कोई इंप्रेस होता है, तो ये दिमाग से निकाल दो दादा, ठीक है। हाँ ये कि सर पे बाल होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, <laughs> लेकिन ये है कि हेयर स्टाइल देखकर कोई इंप्रेस नहीं होता है। और ये मैं तमाम लड़कों को संबोधित करना चाहता हूं कि भैया एक बात ध्यान रखो अच्छे से, राज की बात है, बता रहा हूं, जिस चीज से लोग इंप्रेस होते हैं ना, ठीक है, सबके लिए बात कर रहा हूं कॉमन, वो ये है आपका व्यक्तित्व, आपका पर्सनालिटी, आपका कैरिंग एटीट्यूड, आपका दूसरे की संवेदनाओं को समझना। इफ समबडी सेज नो, तो you should respect that no also, you should respect that no also. समझ रहे हैं बात को, ठीक है। आपके व्यक्तित्व में गहराई होना चाहिए, उथलापन नहीं होना चाहिए, आपको जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए, आप कैरिंग होना चाहिए, आप डिपेंडेबल होना चाहिए कि आप पर निर्भर कर सके, आप जो है रिस-, आप सामने वाले व्यक्ति का रिस्पेक्ट करते हो, आप ऑनेस्ट हो, आप, जो इतना कठिन नहीं है, ठीक है। तो घंटों आईने के सामने बाल सजा-, संवारने से अच्छा है कि घंटों पढ़ लिया जाए और पर्सन से पर्सनालिटी बन जाया जाए, ठीक है ना। क्या करना है, मैंने कहा ना आपसे कि देखो दो तीन चीजें जो मैंने खुद ही इवॉल्व की हैं। नंबर एक तो ये कि कभी-कभी जी जलाने से जिंदगी रोशन हो जाती है। दूसरा ये है जंग लगने से बेहतर है घिस जाना। और तीसरा ये व्यक्ति मत बनिए, व्यक्तित्व बनिए, पर्सन मत बनिए, पर्सनालिटी बनिए। तो अगला लेक्चर आपका इंतजार कर रहा है, ठीक है, उसको देखना है ना। तो बेटा ऑल द बेस्ट।